कुप सार इसके बड़ जोड़दार सी कहनियों गा जाता है कि इसके पिताजी जो थे उनका नाम था सेतराम जी या थो कोराव सो बाई थे या सेतराम जी की बेटे किते थे बै, 10-15 रानिया ओ, 5-6 का एवरिज, हो जाये, तो किते बेटे मने जाते हैं, आर तो कहानिया है, Sia के बारे में कहा जाता है, कि Sia जो था, तो Sia के बारे में शीक लाइन ही बोलते हैं, गुन्चासां सियो बढ़ो, Sia बढ़ा 50, मतलता, 59 से तो C.A. बड़े कितने थे 50 तो बताओ बच्चों C.A. कौन से नंबर पे था बताओ रिजनिंग का सवाल है 50 पे 50 वाबस सुन लो कौन से वे था 51 गुंचास तो C.A. बड़े किते 50 तो C.A. कौन से नंबर पे होगे 51 C.A. क्या होन पे आएगा तभी तो C.A. से चोटे 49 बचेंगे और C.A. से बड़े किते हो जाएंगे तो यसा कहा जाता है कि यह जब पेदा हुआ था C.A. जब पेदा हुआ था तब अब तो क्या घडियां आ गई हातों हाथ अपने टाइम देख लेते हैं बच्चा पेदा हुआ पांच बजगे 48 मिनट 24 शेकिंड टाइम लेते हैं और बाद में पंड़ जी करते हैं पंड़ यह लो जलम पत्री बनाओ बताओ बच्चे का ब जसे लिए घडियां तो पOh about ज़टी नहीं तो पहले क्या करता है तो फेले जहां चाया हुआ करती थे लेट trabalhता है है चांद की जहां पर वो रोसनी पड़ रही है वहाँ पर लाइन खिंच लिया और उसके आधर PRE tigeln निकला करते था तो वह जो दाही थी दाही तो समझते ह जो बच्चा करवाने वाली नर्स जो थी दाई जो थी दाई को क्या रखा था कि भाई टाबर होते ही तू लाइन खिंच देना दाई बेचरी भूल गई लाइन खिंच में और दाई को कोई थोड़ देर बाद में आदाया और लाइन खिंच नहीं थे लाइन खिंच उसने थो पहुष्य म берत Rhodes पंद जी ने लंगत इन पहरे सoration इस बच्चे का मुफ यदी बाप ने देख लिया तो बाप मर जाएगा हुआ Look sorry हुआ हा हुआ तो सेत्र हमजीं का अपने मुझे लेक्व जरूर ही है अपने कॉंट सी कम्य है और कौन सी कमी पढ़ जाएगी और शेत रामजीन के जलादों को आदेश दिया जलाद जलाद समझते हो मारने वाले किसी को जलाद बुला का इस बच्चे को लेके जाओ जंगल में मार के आओ बच्चा पेदा ही हुआ था एक दिन का हुआ अभी एक दिन का ही हुआ नहीं जलाद लेके जंगल में और जलादों को लगा कि यार हालंकि अपने जलाद हैं अपना तो काम ही किसी को मारना है पर फिर भी एक दिन का जिल फेक दम इतना छोटा टाबर को कैसे मरे तो उन्होंन कहानी है ऐसी कहानिया सुनाई जाती है उसके बारे में कि गुफा के अंदर फैंक दिया ऐसे कहानी है कि इस गुफा में एक शेर्नी रहती थी उस शेर्नी ने उसी दिन एक बच्चे को जन्म दिया था इसे दिन बच्चे को जनम दियार, वो सो रही थी बच्चे के साथ में, इन्होंने वो ताबर फेंका, वो ताबर लुडगता लुडगता, उस गुफा में उस सेरनी के पास जाकी गिर गया, जब सेरनी जागी, तो उसको लगा, मेरी दो बच्चे है, और सेरनी ने उन दोनों चले हाथ को भी उसने पेर बना लिये और वैसे चले और यू जपट्टे मारे कच्छाई खा जाए किसी को अजी कहानी कि यह पालीवाल ब्रहमन अपने एक बार उदर यूपी साइड में गए वे बिजनस करने यह उन जंगलों से उकर गुजर रहे थे कोई और इनों ने जंगलों में बड़ा कोतक देखा बहिंकर वाला करतब देखा और इनों देखाए कि वहां पर पांच सेर आपस जपलं एकड़ और एकड़ weekend वेसे चल रहा और उन पांच सेरह क्लेव दॉटेमेश में वह जीत रहा है किसी सेर मै आप मार भात को हिसों निकाल रहा है किसी के अधे क्जआ है तो एड में और सेays नो कर राए यह तो तो तुनका रहे है देखो還मत इश की तरथ अपने पुम्भा देखा है, क्या हुआ? अब एक आदमी है, और सेरों के साथ रहता है, यह तुम सेरों की तरह वेभार कर रहा था, शेतर रामजीन का रहा है, ऐसे कैसे हो सकता है, उनकों से देख के हैं, वो जलाद वहीं पर बेठा था, जलाद कड़ावार उसने का साब, गल्ती मा फेंके आओ, हाँ, हम उसको सेरनी की गुफा में फेंके आए था, और हो ना हो, खुदाना खास्ता यह वोई बच्चा है, बच गया होगा और सेरों के साथ में रहा होगा, और सेतराम जी का जीव भरके आया, सेतराम जी लगाया, आर अपना टावर इस परकार, जानवरों क है, क्या गुर्रा आ रहा है, आराम से बढ़ जाए धर, फिर उसको यह कच्चा नहीं खाते, रोष्टेड भी कोई चीज होती है, और गुर्राना नहीं है, बोलना है, इसके नाकुन काट हो रहे, नाकुन काटे, दान छोलो थोड़े आगे से, कपड़े पनाओ, क्या ऐसे सटल डाउन हुआ, वो पलिवाल ब्रहमन आगे चले गे, बिजन्स करने कहीं, धोड़े जिनों बाद पलिवाल ब्रहमन वापस लोटे, वापस राजा के दर बार में गए, और राजा को जाक का सेट्राम जी वह खोड़े सेट्राम जी, हम एक बात बता कही ते क्या हो, सेट तोड़ा ठीक रहे और हमारी वहां पर रक्ष्या वगिरा कर ले कि चैटरामजीन का खूब आपने खूब सारे बैटें किसी को ले जाओ उनका सब और किसी को नहीं कि वह सेरों के साथ रहाता इसलिए नाम सीहा है नाम क्या है फिर कहानिया कती है कि राव सीहा 28 गुर्षवारों के साथ राजस्थान आया किते गुर्षवारों के साथ 28 बार एक सो साथ किते हो जाएंगे पहले गिंती 20 की आती थी तो फिर 28 इसट बीसीन वेसे बोला करते थे तो अच्वी आठबीसी गुड़्षवार ओंगे एक सो साथ गुर्षवार लेकि यहां पर आता है यहां पर अपने खेड़ पे कबजा करता है पालीवालों का राजा बनत जोटपूर का जो मेहरानगिड का किला है उसके अंदर एक फोटो भी लगी है एक चित्र लगावाई पैंटिंग लगी है जिसमें यह जो मैं आपको घटना बता रहा हूं इसकी पैंटिंग है कि सेरों की लड़ाई हो रही है और उस सेरों की लड़ाई में एक आदमी है प कोड़ी अपने हिसाब से समय के साथ से कहानिया अपना मरग खुद परिवर्तित कर लेती है अपने हिसाब से सब्द चुन लेती है पर फिर मुझे लगता है कियार कहानी जूटी रही होगी एकदम जूटी रही होगी एकदम कालपनिकी रही होगी पर इस जोदपूर के अं कुछी बुक लेकी भी है उस जंगल बुक के लिए उसको 1907 में नोबेल पुरुसकार मिला था जो किसी भी अंग्रेज को सहित्य का पहला नोबेल पुरुसकार था लिटरेचर के लिए फर्ष्ट नोबेल किसी अंग्रेज को मिला था रूडियाड किपलिंग है जिनकी बुक क जन्गल पुमिन प्रकार आंदरे केरेक्टर पाइब मॉगली कौन सा चाहिए जो इसी प्रकार जंगल में पसुँन के साथ रहता है पर मनुस्यह है पर पसुए की तरह विवहार करा ऑर हम सबने छोटी किलासों से वह कविता सुनी होगी कि जंगल जंगल बात चली है चड़ी पहन के फूल खिला है कि सुनिए वो उस मोगली को हम सारे जानते हैं कालांतर में जंगल भुक पे मुवी बनाई गई और मुवी ने भी खुब अवोर्ट जीते जहां तक मुझे आद आते हैं ओस्करी जीत गई थी मुवी कि हो ना हो रुडियाइड किपलिंग देख के जोद्पूर में गया था यह कहां देखके गया था कि उसने पका यह पेंटिंग देखी होगी और पेंटिंग देखके काऊगा यह क्या है अपने वड़ों को इनको नहीं जानते बैस कैसे यह हमारे सीओ जीए तो तो तुम्हार तो सिया जी का नाम ही क्या है सिया अंग्रेज इंटलिजेंड थे उसने का यह प्लोट अच्छा है कि कहानी इस पर अच्छी बनाई जा सकती है हमारी कहानी दुनिया बेच खई पुरुषकार जीत गई मैं आपको पहली बार सुना रहा हूं आपने पहले नहीं सुनी होगी हम मोगली को जानते हैं हम रूडियार केपलिंग को जानते हैं हम जंगल बुक को जानते हम अमरे सिहा को नहीं जानते किसको नहीं जानते इस बार जब भी मोगली देखो तो मनी मन गना के सिया है